नमस्कार साथियों, न्यूज़क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं। चुनाव दरअसल क्या है, गिनना ही तो होता है ना, अंततः जाकर कहें तो। तो गिना जा सकता है तो थोड़ा सा अनुमान भी लगाया जा सकता है। तो अनुमानों के आधार पर आखिरकार 2019 का चुनाव क्या कहता है, उस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं न्यूज़क्लिक के प्रमुख संपादक प्रबीर। तो प्रबीर, राजस्थान और मध्य प्रदेश के बारे में बात करने से पहले हम सिंपल सा ये समझने की कोशिश करेंगे कि विपक्ष के तौर पर महागठबंधन है, लेकिन कांग्रेस जिस तरह के रवैया अपना रही है कि वो Wayanad तक चली जा रही है, उत्तर भारतीय अपनी पृष्ठभूमि को छोड़ करके, आपको क्या लगता है कि महागठबंधन को वो समेट पाएगी?
पहली बात तो महागठबंधन आपको कहाँ दिखाई पड़ रहा है वो तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है। इस वक्त कोई महागठबंधन नहीं है, गठबंधन है, अलग अलग गठबंधन है। हम देख रहे हैं कि अभी यूपी में गठबंधन है, उस पर कांग्रेस शामिल नहीं है। कांग्रेस गठबंधन में शामिल है बिहार में। तो कुछ सीमित जगहों पे तथाकथित ऑपोजिशन यूनिटी बन पाई है, पर लोकल अलायंसेस हैं और उस तरह से कोई ऑल इन ऑपोजिशन यूनिटी नहीं है। गलत से सही है, बात की बात है। दूसरी बात है कि Wayanad RAHUL GANDHI गए हैं, Wayanad केरल में है। पृष्ठभूमि कांग्रेस का सिर्फ उत्तरी भारत न समझे, समझ सकते कि पूरे भारतवर्ष में उनका पृष्ठभूमि हो सकता है, पर जब आप ऐसे सिग्नल करते हैं कि अमेठी में आप लड़ रहे हैं, पर अब UTTAR PRADESH में अब गठबंधन में नहीं है, आप Wayanad जा रहे हैं जहां पर लेफ्ट एक प्रमुख भूमिका अदा कर रही है, कांग्रेस उसका मुख्य चुनौती है, बट वहां पर आप जब जाते हैं तो ये भी एक आपका एक सिग्नल होता है कि आप इस वक्त जो विपक्षी दल हैं उनमें आप मुख्य रूप पे उभरना चाहते हैं, न कि BJP के साथ टक्कर लेने की। अगर BJP के साथ टक्कर लेने की बात होती तो आप कोशिश करते सबको साथ जोड़ के आप कहते कि हम सबको इकट्ठा कर रहे हैं। उसके जगह पे अब यूपी पे लड़ाई कर रहे हैं आप BSP SP से एक के साथ, आप केरल में आप खुद जहाँ कभी थे नहीं आप वहाँ गए हो आप चुनाव चुनाव लड़ने के लिए, तो लगता है कि आपका उद्देश्य यही है कि वामपंथी ताकत जो है उसको वहाँ कमज़ोर करे। तो इस तरह से जो तस्वीर निकल के आती है इसमें कांग्रेस का छवि साफ नहीं है, वो चाहती चाहता क्या है वो साफ नहीं है। मुझे लगता है कि ये तो हम समझे कि वो इस इन सब चीज़ों पे वो अपने पार्टी को संभाल नहीं पा रही है, पा रहे हैं कि जगह जगह पर जो क्षेत्रीय नेता हैं वो जो चाहते वो हो रहा है। ये तो ये है, ये तो एक सुनिश्चित, एक सुचिंतित एक प्लान है जिसके तहत वो सोच रहे हैं 2019 में दूसरे जो विपक्षी दल क्षेत्रीय दल के रूप में उभरे हैं या तो जिनकी कहीं कुछ प्रांतों में ताकत है, उनको इस वक्त मुख्य चुनौती समझे ताकि वो अगले चुनाव 2023 में, ये तो 24 में, ये तो जो असेंबली चुनाव होंगे तो उसमें हम मुख्य भूमिका अदा करेंगे।
हम्म चौबीस, हाँ। हम्म
नहीं तो ये समझ में नहीं आता, आपके साथ यहाँ टक्कर, कोई समझौता नहीं हुआ, UTTAR PRADESH में समझौता नहीं हुआ, और मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, हर जगह पे जिस तरह की भूमिका वो अदा कर सकते थे सबको इकट्ठा करने की, अगर वो चिंता होती वो दिख नहीं रहा है।
हम्म
और वामपंथी ताकत जो सीट एडजस्टमेंट के लिए तैयार थे बंगाल में, उनके मुख्य दो सीट जो विनिंग सीट थी उसमें वहाँ पर कैंडिडेट्स खड़े कर दिए पहले ही। तो ये सब घोषणा देखते हुए मुझे लगता है कि ये तो इनकी पार्टी संभाल नहीं पा रहे हैं ये खुद। ये तो इस वक्त उन्होंने सोचा है कि मुख्य ऑपोजिशन पार्टी का रूप में मैं नेता बन के निकलूंगा, और यही रवैया से ये शायद निर्धारित हो रहा है।
दो हजार
पर हकीकत तो ये है, क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, उनको पूछना चाहिए। हम तो सिर्फ यहाँ बैठ के इसके बारे में हम अपना समझ ही दे सकते हैं।
ठीक है, हम अपने मेन सवाल पर आते हैं। जब वो मुख्य अपोजिशन नहीं थी, जब सत्ता में थी 2014 में, उस समय जब चुनावी लड़ाई हुई राजस्थान और मध्य प्रदेश में, तो उसे बुरी हार झेलनी पड़ी। लगभग चौवन सीट थे, तो चौवन सीट में राजस्थान में तो पच्चीसों की पच्चीसों सीट भाजपा की गई और एमपी में केवल दो सीटें मिले कांग्रेस को। इस आधार पर और फिर से 2018 में जो चुनाव हुआ, जहां पे बिल्कुल हवा बदली हुई दिखी, उस दोनों के आधार को मिलाकर देखें तो आपको क्या लगता है कि 2019 का समीकरण कैसा बनता है?
देखिए, अगर BJP की जो 2014 की जो छवि थी, 2018 से तो, दो सौ, दो हज़ार अठारह से तुलना करें तो अब देखेंगे करीब करीब इन सीट, इन जगहों पे उसी ताकत को देखते हुए, उसी अगर वोटिंग उसी प्रकार की होती है, उस प्रकार की होगी या नहीं वो अलग बात है, अगर होती है तो राजस्थान करीब आधा आधा होता है, मध्य प्रदेश पे उनकी पलड़ा फिर भी भारी रहता है।
हम्म
ये हालांकि असेंबली में ये नतीजा नहीं था मध्य प्रदेश में, पर अगर उसको सब असेंबली सेगमेंट्स को जोड़े तब जाके ये तस्वीर निकलती है कि मध्य प्रदेश में उनका पलड़ा थोड़ा सा भारी होता होगा अगर 2018 की जो वोटिंग है वही कांस्टेंट रहे।
हाँ। हम्म लगभग लगभग दोनों मिला के 24 सीटें।
दोनों मिला के 24 सीटें कांग्रेस को मिलेगी और उससे ज़्यादा, थोड़ा सा ज़्यादा BJP को मिलेगी, पर फिर भी करीब आधा आधा के लगभग पास ही होगा। BJP के थोड़ा ज़्यादा, कांग्रेस को थोड़ा कम। इसमें और एक चीज़ देखनी पड़ेगी कि हम क्यों कह रहे हैं कि पलड़ा उसी तरह रह सकता है। अंदाज है जो आपने कहा, गिनती तो बाद ही में होगी, अब तो भूत गिन सकते हैं और भविष्य गिन नहीं सकते।
भूत गिन सकते हैं।
और जो तथाकथित पोल्स होते हैं, ओपिनियन पोल्स होते हैं, वो भी पेड न्यूज़ की तरह बहुत सारे पेड ओपिनियन पोल्स होते हैं। उसकी अहमियत भी हमने पिछले चुनाव में देखा है, पिछले चुनावों में देखा है कि कोई सही होता, कोई गलत होता, कोई इस तरह से कोई सुनिर्दिष्ट कुछ है नहीं इसमें।
को, कोई हाँ।
तो अगर हम उसको देखें तो उसमें दो चीज़ है। एक तो है BJP में ये बात सही है कि उनके क्षेत्रीय जो लीडर्स थे उससे MODI का पलड़ा थोड़ा भारी है, कि लोग MODI को जितना चाहते हैं शायद BJP को उतना नहीं। ये बात तो है, पीएम के रूप में MODI का भी पॉपुलैरिटी उस तरह से ख़त्म नहीं हुआ है। हालांकि एक बहुत बड़ा सेक्शन एलियनेटेड है, काफ़ी इसमें नाराज़गी उनमें है कि बहुत सारे जो वादे थे वो पूरे नहीं किए गए। दूसरी बात है कि उस वक्त उनके पास मध्य प्रदेश और राजस्थान के जब चुनाव हुआ था उनके पास सत्ता थी, तब सत्ता उनके हाथ से निकल गया है, तो इसीलिए मुझे लगता है दोनों फैक्टर्स लेके कैंसिल आउट करता है और उसको देखते हुए ये तस्वीर सही निकल के हो सकता है सही सही निकल के आए। और ये भी सही है क्योंकि मार्जिन्स मध्य प्रदेश राजस्थान दोनों में बहुत कम है, थोड़ा सा इधर उधर होने से एक बहुत बड़ा शिफ्ट भी हो सकता है सीट्स के तहत। ये वोट का संख्या और सीट का संख्या डिस्प्रोपोर्शनेट है, क्योंकि हमारे यहाँ फर्स्ट पास्ट पोस्ट है, तो अगर थोड़ा से वोट भी इधर से उधर हो जाता है तो BJP की सीट बढ़ सकती है, घट भी सकती है, दोनों संभव है।
लेकिन ये बात तो ये क्या कहते हैं कि केवल हम कांग्रेस BJP को देख रहे हैं तब, लेकिन जब गठबंधन की स्थिति दिखती है तो गठबंधन की स्थिति में तो बिल्कुल एकदम से एक पक्षीय दिखता है कि जब कांग्रेस BSP और SP मिल जाते हैं तो लगभग लगभग राजस्थान में 20 सीटें हो जाती हैं और मध्य प्रदेश में 19 लगभग सीटें हो जाती हैं। तो आपको यहाँ पर तो गठबंधन बहुत महत्वपूर्ण भूमिका
अदा कर सकती थी अगर गठबंधन होता तो, गठबंधन हुआ नहीं है, ठीक है ना। और इसीलिए ये खास तौर से BSP की एक नाराज़गी इस बात पे है, यूपी में तो आप आते हैं गठबंधन की बात करते, पर मध्य प्रदेश और राजस्थान जहाँ पर भी हमारे वोट है पाँच परसेंट, सात परसेंट, आठ परसेंट वोट है, वहाँ पर हमसे आप हमें सीट देने के तैयार नहीं है। इस आठ परसेंट को आप नज़रअंदाज करते हैं, क्यों? कि वो कॉन्सेंट्रेटेड वोट नहीं है, ताकि एक दो पार्लियामेंट सीट को हासिल कर पाए। तो इसीलिए आप जब चुनाव को देखते हैं, आठ परसेंट की अहमियत ये है कि वो पूरा एक स्टेट को इधर से उधर कर सकता है। आठ परसेंट चुनाव में बहुत बड़ा वोट का संख्या है। तो इसीलिए जब देखते हैं, राजस्थान में देख लीजिए, आपको 12 सीट कांग्रेस को मिलता है इस वक्त 2018 के चुनाव को सिर्फ अगर हम मैप करें आज के पार्लियामेंट में, तो वही चीज अगर BSP और SP की वोट भी लेते करें और तो करीब करीब BSP की वोट ही ले लेते लेके अगर ये करें तो हम देखेंगे करीब 20 सीट 25 में कांग्रेस इस पार चला जाता है। इसका मतलब कांग्रेस अगर गठबंधन करता, SP BSP को दो तीन सीट देता, तो आठ सीट की मुनाफा उनका होता, तो आठ सीट की गेन होती, जबकि ये करके कम से कम आठ सीट आठ सीट लगता है BJP को शायद उन्होंने सौंप दिया है। एक तो ये है, मध्य प्रदेश पे इतना स्विंग नहीं होता क्योंकि BSP का और SP का भी, ख़ास तौर से BSP का जो इन्फ्लुएंस है मध्य प्रदेश में है उनका इन्फ्लुएंस, बट UTTAR PRADESH के लगवा इलाके के साथ है, इसीलिए बहुत बड़ा प्रभाव BSP का दूसरे जगहों पे नहीं है। तो ये देखते हुए BSP का उसमें साथ अगर BSP होता कांग्रेस के, तो वहाँ पर भी करीब चार पाँच सीट का फ़र्क पड़ सकता था। तो दोनों मिला के तो हम देख सकते हैं कि इस पे बारह तेरह बारह से पंद्रह सीटों की फ़र्क अगर SP BSP और कांग्रेस की alliance होती, जो यूपी में नहीं हुआ, अगर यहाँ भी होता, यूपी को लेके अगर तीनों स्टेट में होता, तो BJP को उसमें काफ़ी हार शायद माननी पड़ती। हमने पहले देखा था यूपी में करीब उनके पंद्रह सीट की फ़र्क पड़ता कि अगर वो alliance होता और नहीं होता। यहाँ भी करीब देख रहे हैं बारह से पंद्रह सीटों की फ़र्क पड़ेगा कि अगर इस ये गठबंधन न होने की वजह से।
अब अंतिम सवाल सर आपसे ये, जब भी लोकसभा का चुनाव होता है तो प्रेसिडेंशियल सिस्टम बदल जाता है कि मतलब सब लोग चुनने लगते हैं कि MODI हैं और वर्सेस RAHUL GANDHI हैं, और गठबंधन में स्थिति ऐसी है कि क्या कहते हैं कि जब गठबंधन होता है तो दिखता है कि विपक्ष मिल के आपस में है, उसके जो भी कार्यकर्ता हैं वो भी ज़मीन पे थोड़ा सक्रिय होते हैं, वो दिखते हैं। अब गठबंधन की स्थिति बन नहीं रही है जिस तरह का दिख रहा है, और प्रेसिडेंशियल सिस्टम जैसा चुनाव बनाने की भरपूर कोशिश की जाती है। ऐसी स्थिति में ये आंकड़े कहीं डगमगाते हुए लगते हैं कि
ये बताना बड़ा मुश्किल है क्योंकि प्रेसिडेंशियल फॉर्म जो आप कह रहे हैं करीब करीब मेरे हिसाब से सन इकहत्तर के चुनाव से ही चल रहा है। <laughs> वो ये मास मीडिया धीरे धीरे ख़ास तौर से टेलीविज़न आने के बाद ज़्यादातर चुनाव जो हुए हैं वो पार्टीज़ के आधार पर नहीं हुए हैं, प्राइम मिनिस्टरियल कैंडिडेट देख के हुए हैं। इकहत्तर में सभी मानते हैं मिसेस गांधी की जीत थी, सतहत्तर से सतहत्तर में सभी मानते हैं इंदिरा गांधी की हार थी। किसने जीता वो बात नहीं है, इंदिरा गांधी की हार थी। सन चौरासी की जो जीत है वो राजीव गांधी की जीत है, पर वो मिसेस गांधी की असैसिनेशन की वजह से हुआ था, हत्या होने की वजह से हुआ था। 89 के अगर चुनाव देखें, राजीव गांधी की हार की चुनाव थी। तो प्रेसिडेंशियल फॉर्म तो एक हिसाब से बहुत दिन से चला आ रहा है, जबकि MODI आपके इलेक्शन के मानचित्र में नहीं थे, ठीक है ना।
नहीं।
तो ये मैं समझता हूँ कि मास मीडिया इस इन चुनावों को, जो कि local leaders, local parties, local organisation को ऊपर फोकस न करके बहुत दिन से इसको एक प्रेसिडेंशियल फॉर्म कहीं ना कहीं उसमें ले जाने की कोशिश में लगा हुआ है। लगता है खबर ज़्यादा अच्छी होती है, MODI बनाम RAHUL GANDHI हो, बनस्पत की पार्टी वर्सेस पार्टी हो, और अलग इलाके में पार्टी वर्सेस पार्टी अलग हो जाती है। तो मुझे लगता है कि उस पर एक दिलचस्प कहानी बनाने के लिए प्रेसिडेंशियल फॉर्म एक अख्तियार कर लेना इसका ज़्यादा क्या कहे इस पर दिलचस्पी रहे मास मीडिया की। और इसीलिए हम देखते हैं कि चलो चुनाव एक तरह से प्रेसिडेंशियल फॉर्म हो रहा है। दूसरी वजह यह है कि पैसा बहुत लगा हुआ है, तो पैसे में बिल बोर्ड्स में एक ही तस्वीर आंकना, एक ही पिक्चर को हर जगह पे पेश करना, अब हर जगह पे एक ही प्रचार को ले जाना शायद आसान ज़्यादा होता है, तो इसीलिए रिप्रोडक्शन कॉस्ट कम हो जाता है। एक ही पिक्चर आप बार बार छापते हैं। तो आपने पिछले चुनाव में देखा होगा MODI का तस्वीर हर बस स्टैंड पे, हर शहर में देखा, ठीक है ना। तो ये जो एक फॉर्म है, तो एक ये ड्राइव, एक बहुत बड़ा और जो ड्राइवर है वो भी प्रेसिडेंशियल फॉर्म बनाने के लिए वो एड्स है, जो एडवर्टीजमेंट दी जाती है वो है। और इस वक्त एडवर्टीजमेंट खास तौर से पार्टी की चुनावी खर्चे पे कोई रोक नहीं है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर तो चुनाव लड़ नहीं रहा है, इसलिए हर जगह आप उसको खर्चा, उस पर खर्चा करेंगे तो उस पर वो काउंटिंग में नहीं आएगा कि ये इस कैंडिडेट का कितना खर्चा हुआ इस कंस्टिट्यूएंसी में, तो वो काउंट से बच जाता है। इसीलिए और एक जो चीज़ हुआ है, जो पैसा ज़्यादा जिस पार्टी का है तो वो बड़े पैमाने पे अपना प्राइम मिनिस्टरियल कैंडिडेट के प्रचार इसलिए भी करता है, उससे जो लिमिट्स है, इलेक्शन कमीशन की जो खर्चे के लिमिट्स है, उसके कई गुना ज़्यादा खर्च कर सकते हैं, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर चुनाव नहीं लड़ रहा है, सिर्फ जो है पार्लियामेंट की लोग चुनाव लड़ रहे, पार्लियामेंट के सीट के लिए लोग लड़ रहे हैं, इसीलिए उसकी अकाउंटिंग का बाहर होता है।
शुक्रिया प्रबीर हमसे बात करने के लिए। प्रबीर ने बड़ी अच्छी बात कही। प्रबीर की अंतिम बातें सुनी और गणित को देखिए, गणित नीरस लगेगी, और जितनी अंतिम बात इन्होंने की, जिस तरह से पार्लियामेंट्री सिस्टम के बारे में, प्रेसिडेंशियल सिस्टम के बारे में, एक अलग नज़रिया दिखेगा और शायद यही सच के करीब भी हो। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़क्लिक।